Hello students, welcome back to our channel. Students, last lecture में हमने chapter number five arithmetic progression start कर लिया था। उसकी एक्सरसाइज 5.1 हमने कंप्लीट कर ली थी। 5.1 के मैंने कुछ क्वेश्चंस के पार्ट्स आपको होमवर्क प्रैक्टिस करने के लिए दिए थे, तो उसमें कुछ बच्चों के डाउट हैं, जैसे कि पार्ट नंबर फाइव जो कि क्वेश्चन नंबर फोर का है। तो पहले मैं वो समझा देती हूँ, डाउट्स क्लियर कर देती हूँ, then we will move on. So question number fourth का फिफ्थ पार्ट जो है उसमें आपको दे रखा है, ये टर्म्स दे रखी है, एक सीरीज दे रखी है, three, three plus root two, three plus two root two, three plus three root two and so on. ये आपको सीरीज दे रखी है। एंड सबसे पहले तो आपने चेक करना है कि क्या ये सीरीज एपी है या नहीं है। तो अगर ये सीरीज चेक करनी है कि एपी है या नहीं है, तो आप पहले क्या चेक करेंगे, डी निकालेंगे। तो डी का मतलब होता है A two minus A one, ऐसे A three minus A two या फिर A four minus A three. तो सबसे पहले आप डी चेक करेंगे, तो A two minus A one मतलब three plus root two minus three, तो कैंसिल हो जाएगा थ्री माइनस थ्री, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, अंडर रूट टू। ऐसे अगला चेक करेंगे तो A three minus A two, तो three plus two root two minus ये वाली जो टर्म है three plus two root two थी, बट बाहर माइनस है तो माइनस रूट टू हो जाएगी। तो plus three minus three cancel, two root two में से अगर रूट टू माइनस कर देंगे तो सिर्फ रूट टू बचेगा। ऐसे ही A four minus A three, तो three plus three root two minus ये आ जाएगा three minus two root two, तो थ्री माइनस थ्री फिर से कैंसिल हो जाएगा, थ्री रूट टू में से अगर टू रूट टू निकाल देंगे फिर से रूट टू बच गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डी हर बार क्या आ रहा है, same, root two root two root two. तो अगर डी हर बार सेम आ रहा है तो आप क्या लिखेंगे कि yes it is an AP. अगर ये एपी है तो उन्होंने क्या बोला है कि नेक्स्ट थ्री टर्म्स निकाल लीजिए। अब नेक्स्ट थ्री टर्म्स तो आपको निकालने में कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट थ्री टर्म्स अगर ये one two three four A four तक दे रखा है, तो अगर मुझे ए फाइव भी निकालना है तो ए फाइव मुझे पता है ए प्लस फोर डी होगा। तो ए की वैल्यू आपको पता है first term plus four into D की वैल्यू आपके पास क्या है, रूट टू, तो क्या आ जाएगा three plus four root two. ऐसे ही आप ए सिक्स निकालेंगे, आपको पता है formula A plus five D, तो ए प्लस फाइव डी यानी कि ए की वैल्यू फिर से क्या है, three plus five into D की वैल्यू क्या है, रूट टू, यानी कि three plus five under root two. ठीक है, ऐसे ही ट्वेल्थ पार्ट में भी डाउट था बच्चों को, root two, root eight, root eighteen, root thirty two and so on. अब इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले डी चेक करेंगे। तो डी कैसे करते हैं, A two minus A one यानी कि root eight minus root two. अब रूट एट में से रूट टू डायरेक्टली तो नहीं माइनस कर सकते, तो हम पहले रूट एट को छोटा कर लेंगे। हमें पता है रूट एट के प्राइम फैक्टर्स क्या बनते हैं, two into two into two, तो दो टू में से तो एक टू कॉमन आ जाएगा, एक अकेला बच जाएगा, वो क्या हो जाएगा, रूट टू। तो रूट एट को क्या लिख सकते हैं, two root two minus root two.
अब टू रूट टू में से रूट टू निकाल देंगे तो रूट टू बचेगा, ठीक है? अगला a three minus a two root eighteen में से रूट एट अब रूट एटीन एटीन के फैक्टर्स आपको पता है टू नाइन जा थ्री थ्री जा थ्री वन तो दो थ्री में से एक थ्री बाहर निकल आएगा, जो अकेला बचा वो रूट टू माइनस एट को क्या लिख सकते हैं? टू रूट टू अब थ्री रूट टू में से टू रूट टू माइनस करेंगे तो रूट टू बच जाएगा। ऐसे ही डी अगला a four minus a three तो root thirty two thirty two के ऐसे ही प्राइम फैक्टर्स बना के आप लिखेंगे, जब पेयर में से कॉमन लेंगे तो अलग आपका टू बच जाएगा, उसको रूट में ले लेंगे। थर्टी टू को हम लिख सकते हैं four root two minus root eighteen को लिख सकते हैं थ्री रूट टू अब फोर रूट टू में से थ्री रूट टू माइनस करेंगे तो रूट टू आ जाएगा। तो yes it is an AP ठीक है? इसके बाद भी तीन टर्म्स और निकालनी है तो वो आपको फॉर्मूला पता है। ए फाइव निकालना है तो ए प्लस सिक्सटी ऐसे करके आप निकाल लोगे। नेक्स्ट आपके पास थर्टींथ पार्ट भी डाउट था root three root six root nine root twelve अब देखो, इसमें सबसे पहले डी चेक करेंगे तो रूट सिक्स में से रूट थ्री माइनस करेंगे। तो रूट सिक्स में से रूट थ्री माइनस तो हो ही नहीं सकता, ठीक है? तो ये एज इट इज आ गया D a three minus a two अगला चेक करते हैं, इसमें से ये माइनस करके रूट नाइन में से रूट सिक्स रूट नाइन का मतलब क्या होता है? थ्री क्योंकि रूट नाइन थ्री होता है माइनस रूट सिक्स ये भी माइनस नहीं हो सकते तो यही आ गया। अब इसके बाद a four minus a three root twelve minus nine अब रूट ट्वेल्व को भी अगर मैं छोटा करती हूँ तो टू रूट थ्री बनता है माइनस नाइन को करूँगी तो थ्री बनेगा। तो two root three minus three ये भी माइनस नहीं हो सकता। तो ये देखो तो आप सब में डी जो है वो अलग अलग आ रहा है। अगर डी अलग अलग आ रहा है so D is not same therefore it is not an AP ठीक है? सो I hope आपके डाउट्स क्लियर हुए हो। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करने से पहले उसके सारे एग्जाम्पल्स कर लेते हैं ताकि आपको बेसिक्स क्लियर हो जाएँ। एक्सरसाइज 5.2 करने से पहले एग्जाम्पल्स करते हैं। एग्जाम्पल नंबर थ्री से स्टार्ट करते हैं। आपको मैंने एक फॉर्मूला सिखाया था एनथ टर्म का। A n is equal to a plus n minus one into d अब ये फॉर्मूला काफ़ी बार यूज होगा। अब समझते हैं एग्जाम्पल्स को। आपको बोला find the tenth term of the AP ये जो आपको एपी दे रखी है, इसकी टेंथ टर्म चाहिए। मतलब जैसे ये फ़र्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, ऐसे करके टेंथ नंबर पे कौन सी टर्म होगी वो आपको बताना है, ठीक है? तो जब भी ऐसे करना है तो आप इस फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं। कैसे? इस फॉर्मूला में a n is equal to a plus n minus one into d है। अब आपको चाहिए क्या? ए एन की जगह कौन सी टर्म चाहिए? टेंथ टर्म तो आपके पास n is equal to ten आप देख लेंगे। तो a की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे जो फ़र्स्ट टर्म है? टू डाल देंगे। प्लस n की वैल्यू जो हमने नंबर ऑफ़ टर्म निकालनी है, वो n की वैल्यू होगी। टेंथ टर्म निकालनी है तो टेन होगा, n की जगह ten minus one into d अब d कैसे निकालते हैं? पहले निकाल के देखेंगे। जैसे इन्होंने निकाला हुआ है डी कैसे निकालते हैं? Second term minus first term तो सेवन माइनस टू कितना होगा? फाइव फाइव डी आ जाएगा। अब आपको a three minus a two करके नहीं चेक करना दोबारा से।
क्योंकि आप उसमें एपी दे रखा है ऑलरेडी तो बार बार नहीं चेक करेंगे, ठीक है? तो डी की वैल्यू फाइव डाल दी तो ए की वैल्यू टू प्लस एन की value ten minus one D की वैल्यू फाइव तो A two ten minus one nine nine into five is forty five two plus forty five forty seven यानी कि ए टेन या टेंथ नंबर पे कौन सी टर्म होगी? फोर्टी सेवन ठीक है? ऐसे ही फोर्थ एग्ज़ाम्पल देखो which term of the AP is eighty minus eighty one अब इस एपी में, ये जो एपी की सीरीज़ चल रही है ट्वेंटी वन एटीन फिफ्टीन आप देख रहे हो कि ये कम हो रहे हैं धीरे धीरे नंबर तो ऐसे ही कम होते होते कौन से नंबर पे माइनस एटी वन आएगा, वो आपको बताना। Also is there any term zero क्या कोई टर्म ज़ीरो भी हो सकती है? तो वो भी आपको बताना है, ठीक है? तो अब देखो, ये जो सीरीज़ है, इसमें कब 80 माइनस एट्टी वन आएगा? तो माइनस एट्टी वन कहीं ना कहीं तो आ ही रहा होगा इस सीरीज़ में। यानी कि इस सीरीज़ में माइनस एट्टी वन का मतलब क्या है? हमारे पास ए एन है। ए एन की वैल्यू माइनस एट्टी वन दे रखी है। क्योंकि एन तो हमें पता नहीं है बट कहीं ना कहीं तो इस सीरीज़ में किसी ना किसी नंबर पे तो माइनस एट्टी वन आ रहा होगा। तो ए एन हमें एन नहीं पता बट कहीं ना कहीं माइनस एट्टी वन आ रहा होगा। तो ए एन की वैल्यू माइनस एट्टी वन। अब इस सीरीज़ से और क्या क्या निकाल सकते हैं? फ़र्स्ट टर्म निकाल सकते हैं ए ए की वैल्यू ट्वेंटी वन डी निकाल सकते हैं A two minus A one करके eighteen minus twenty one minus three D भी निकल आया। अब आप क्या करेंगे? एनथ टर्म का आपके पास फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one into D A N की वैल्यू क्या है? माइनस एटी वन ए की वैल्यू ट्वेंटी वन एन तो हमें नहीं पता कि कौन से नंबर पे है तो एन ऐसे ही रहने देंगे माइनस वन डी की वैल्यू माइनस थ्री ठीक है? अब देखो माइनस एटी वन ऐसे ही ट्वेंटी वन ये माइनस थ्री इंटू एन क्या हो जाएगा? Minus three N minus three into minus one plus three three plus twenty one क्या हो जाएगा? ट्वेंटी फोर तो twenty four minus three N ठीक है? अब माइनस एटी वन ऐसे ही है, ये ट्वेंटी फोर इधर आके माइनस ट्वेंटी फोर हो जाएगा तो minus eighty one minus twenty four कितना हो जाएगा? माइनस वन ज़ीरो फाइव इधर minus three N minus minus cancel one zero five divide by three N की वैल्यू क्या आ जाएगी? थर्टी फाइव अब यानी कि ये जो माइनस एटी वन है, इस सीरीज़ में थर्टी फिफ्थ नंबर पे आ रहा होगा, ठीक है? ये तो फ़र्स्ट पार्ट हो गया। उसके बाद पूछा है, क्या कोई टर्म ज़ीरो भी है? मतलब ज़ीरो भी कहीं पे आ रहा होगा तो कहीं पे आ रहा होगा मतलब इस केस में ए एन की वैल्यू क्या हो गई? ज़ीरो। सीरीज़ तो यही है ना, कहीं पे आ रहा है तो हमें नहीं पता कि कहाँ है तो एन नहीं पता तो ए एन की वैल्यू ज़ीरो दी हुई है। अब फिर से वही फॉर्मूला लगा देंगे A N is equal to A plus N minus one into D. अब ए एन की वैल्यू क्या है? Zero. A twenty one plus N नहीं पता, माइनस वन इंटू डी पता है हमें, माइनस थ्री। यहाँ पे देखो ट्वेंटी वन उधर चला जाएगा, अगर इसको मैं ऐसे भी लिखती हूँ यहाँ पे minus three into n minus three n होएगा। इसको सॉल्व करके आप ऐसे भी कर सकते हैं ट्वेंटी वन माइनस ये minus three into n minus three n minus three into minus one plus three is equal to zero तो twenty one plus three twenty four तो माइनस थ्री एन ये ट्वेंटी फोर उधर जाके माइनस ट्वेंटी फोर हो जाएगा एन माइनस से minus cancel twenty four divided by three कितना आ जाएगा एन एट यानी कि n is equal to eight यानी कि एट्थ नंबर पे जो टर्म होगी वो कौन सी होगी? ज़ीरो तो उन्होंने जो पूछा है is there any term zero तो एट्थ नंबर वाली टर्म क्या है? ज़ीरो ठीक है आई होप आपको क्लियर हुआ हो। एग्ज़ाम्पल नंबर फाइव देखते हैं। Determine the AP whose third term is five and seventh term is nine अब उन्होंने एपी नहीं दी हुई मतलब सीरीज़ ही नहीं दी। बस ये बोल दिया कि थर्ड टर्म उस एपी की फाइव है और सेवेंथ टर्म उस एपी की नाइन है, ठीक है? तो थर्ड टर्म फाइव है तो आप थर्ड टर्म को कैसे लिख सकते हैं? इन्होंने तो आपको पूरा ए एन के फॉर्मूला से इलेबोरेट किया हुआ है बट मैंने आपको पहले ही सिखा दिया था थर्ड टर्म का मतलब होता है ए थ्री ए थ्री को आप कैसे लिख सकते हो? A plus two D D के साथ एक कम लगाना है। तो ए प्लस टू डी की वैल्यू कितनी दे रखी है उन्होंने? फाइव तो ये फ़र्स्ट इक्वेशन ऐसे ही सेवेंथ टर्म सेवेंथ टर्म को हम क्या बोलते हैं? ए सेवन ए सेवन का मतलब क्या होता है? A plus six D D के साथ एक कम, और ए प्लस सिक्स डी की वैल्यू उन्होंने कितनी दे रखी है? नाइन तो अब हमारे पास दो इक्वेशन है। दोनों इक्वेशन को हम एलिमिनेशन से हम सॉल्व कर सकते हैं। हमें पता है कि इसके साइन चेंज करेंगे माइनस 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 ये तो कैंसिल ही हो गया। Two D minus six D कितना आ जाएगा? Minus four D five minus nine कितना आ जाएगा? माइनस फोर तो माइनस से माइनस कैंसिल डी क्या आ जाएगा? Four divided by four D one आ जाएगा। अब डी वन आ गया तो ए भी निकाल सकते हैं। डी चाहे इसमें पुट कर दो इस इक्वेशन में, चाहे इसमें। अगर डी वन इसमें पुट करते हैं तो ए की वैल्यू आपके पास क्या आ जाती है? थ्री अब ए और डी दोनों आ गए। अब मुझे ए पी बनानी है। अब ए पी का मतलब तो कितने भी नंबर्स हो सकते हैं सीरीज़ में बट हमें मिनिमम भी तीन नंबर्स दिखाने हैं, ठीक है? तो ए एक तो फ़र्स्ट टर्म क्या हो जाएगी? थ्री सेकेंड टर्म क्या होगी? ए प्लस डी यानी कि थ्री प्लस वन फोर अगली टर्म क्या होगी? थर्ड टर्म ए थ्री को क्या लिख सकते हैं? ए प्लस टू डी यानी कि three plus two into one two three plus two five तो आप चाहें तो डायरेक्टली लिख सकते हैं, नहीं तो इसको सॉल्व करके भी लिख सकते हैं। तो ये आपकी थ्री टर्म्स होगी, ठीक है? थ्री टर्म्स लिख के आप थ्री डॉट्स लगा दीजिए, हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको बोला है check whether three zero one is the term of the list of the numbers अब चेक करना है कि क्या थ्री ज़ीरो वन इस सीरीज़ में आगे जाके कहीं पे आता भी है कि नहीं? तो फिर से देखो, हमें नहीं पता कि थ्री ज़ीरो वन कहाँ आता है। तो यानी ये जो थ्री ज़ीरो वन है, ये किसकी वैल्यू है? ए एन की। तो फॉर्मूला वही लगाना है हमें A N is equal to A plus N minus one into D A N की वैल्यू क्या है? थ्री ज़ीरो वन क्योंकि हमें नहीं पता कि कहाँ पे आ रहा है। अब ए की वैल्यू इस सीरीज़ में फ़र्स्ट नंबर पर टर्म कौन सी है? फाइव प्लस एन की वैल्यू तो पता ही नहीं है, नहीं तो पता होती तो यहाँ पे भी डाल देते, तो एन नहीं पता, एन माइनस वन। डी की वैल्यू, डी कैसे निकालते हैं, A two minus A one, eleven minus five six, seventeen minus eleven six, twenty three minus seventeen six, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। अब यहाँ पे देखो थ्री जीरो वन, यहाँ पे five plus six into N करेंगे सिक्स एन होगा, सिक्स इंटू माइनस वन करेंगे माइनस सिक्स होगा, तो फाइव माइनस सिक्स कितना हो जाएगा, माइनस वन, तो सिक्स एन माइनस वन, ये वन इधर जाके प्लस वन हो जाएगा, three zero one plus one three zero two, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, three zero two divided by six, तो आप कैंसिल कर देंगे one fifty one by three. अब देखो 151 बाई थ्री जो है यहाँ पे फ्रैक्शन में आ गया। अब नंबर ऑफ टर्म्स कभी फ्रैक्शन नहीं हो सकती। आप कोई चीज़ें बोलना, आप बोलोगे मेरे पास फाइव एप्पल्स हैं, सिक्स एप्पल्स हैं, आप बोलोगे सिक्स पॉइंट फाइव एप्पल्स हैं, तो ऐसे हम नहीं कहते हैं, राइट। तो यहाँ पे जब फ्रैक्शन में होगी तो फ्रैक्शन में नंबर ऑफ टर्म्स नहीं हो सकती। तो यहाँ पे फ्रैक्शन की वजह से हम कहेंगे n should be a positive integer. हमारे पास पहली बात तो एक इंटीजर की फॉर्म में ये आना चाहिए, फ्रैक्शन में नहीं आना चाहिए, इंटीजर में आना चाहिए। So 301 is not in the given list of number. तो 301 यानी कि इस एपी में तो कहीं नहीं आता। आप ये भी लिख सकते हैं n should, should not be in the fractional form, therefore 301 is not in the list of the given number. Important example है ये आपकी। एग्जाम्पल नंबर सेवन देखिए, आपको बोला है how many digits are divisible, two digit number are divisible by three. अब कितने टू डिजिट नंबर जो है वो थ्री से डिविजिबल होते हैं। अब टू डिजिट नंबर की जब हम बात करते हैं तो हमें पता है टू डिजिट नंबर स्टार्ट होते हैं टेन से और एंड होते हैं नाइन्टी नाइन। इससे पहले और इसके बाद कोई टू डिजिट नंबर नहीं होता। अब थ्री से कितने डिविजिबल हो रहे हैं, ऐसे क्वेश्चंस में देखो आपको एपी दी ही नहीं हुई, एपी नहीं दी हुई, आपको एपी बनानी है। तो जब आपको एपी बनानी है तो टेन, टेन के बाद पहले सोचो कि थ्री से कौन सा नंबर डिवाइड होता है। टेन नहीं होता, इलेवन नहीं होता, ट्वेल्व होता है। तो पहला नंबर एपी का ट्वेल्व आ गया। अब उसके बाद थ्री का टेबल ही आप कर सकते हो, थ्री ट्वेल्व आ गया यहाँ पे, फोर सा होता है, फिर थ्री फाइव सा फिफ्टीन, थ्री सिक्स सा एटीन, क्योंकि यही नंबर होंगे जो आगे थ्री से डिविजिबल हो रहे होंगे। तीन नंबर आप पहले निकाल लो और एक लास्ट में देखो कि कौन सा डिवाइड हो रहा है। अब 99 नंबर पे खत्म होते हैं टू डिजिट नंबर, तो आपने देखना 99 नंबर क्या डिवाइड हो रहा है थ्री से, तो यस थ्री से होता है, तो लास्ट नंबर कितना आ जाएगा 99। तो ये क्या है आपकी सीरीज बन गई, ठीक है। अब सीरीज में देखो फॉर आपको पूछा क्या है, how many two digit, how many मतलब एन निकालना है आपको, एन नहीं पता है कि कितने नंबर्स हैं, तो एन निकालना है। फॉर्मूला तो आपके पास एक ही है, A N is equal to A plus N minus one into D. अब ए एन की वैल्यू क्या होगी जो लास्ट में होता है, क्योंकि अभी भी हमें ये 99 नंबर जो है ये कितने पे आ रहा है वो नहीं पता ना। जैसे इसको हम बोल सकते हैं कि ये फर्स्ट नंबर पे आ रहा है, ये सेकंड नंबर पे आ रहा है, ये थर्ड नंबर पे आ रहा है।
आगे डॉट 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 जाके 99 कौन से नंबर पे आ रहा होगा हमें नहीं पता है। तो ए एन की वैल्यू अभी भी कितनी होगी? 99 ए की वैल्यू जो फ़र्स्ट टर्म है 12 प्लस एन तो हमें निकालना है minus one into D D कैसे आएगा? 15 माइनस ट्वेल्व थ्री ठीक है? तो 99 12 इधर three into N three N यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हो आप, अगर इस हिसाब से करना है। ट्वेल्व पहले इधर जाके माइनस कर दो। नाइनटी नाइन में से ट्वेल्व किया तो एट्टी सेवन बच गया, इधर N minus one into three बचा। अब थ्री भी उधर एटी सेवन से डिवाइड हो गया, इधर मल्टीप्लाई हो रहा है ना, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा तो three divided eighty seven divided by three कितना आ जाएगा? ट्वेंटी एट तो ट्वेंटी एट आ जाएगा आपके पास तो इधर एन माइनस वन है तो अगर N minus one is equals to twenty seven sorry यहाँ पे n minus one is equals to आपके पास एट्टी सेवन को इससे करेंगे तो आपके पास कितना आ रहा है? ट्वेंटी नाइन तो n की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ट्वेंटी नाइन इधर जाके ये प्लस वन हो जाएगा ना twenty nine plus one is equal to thirty. तो मतलब कहने का कि आपको पूछा था how many two digit number are divisible by three तो टेन से लेके नाइन्टी नाइन में कितने नंबर हैं जो थ्री से डिवाइड होते होंगे? तो थर्टी नंबर्स हैं जो थ्री से डिवाइड होते होंगे, ठीक है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्ज़ाम्पल नंबर एट देखिए। Find the eleventh term from the last term of the AP AP ये दे रखी है। अब ये क्वेश्चन थोड़ा उल्टा है। आपको इलेवेंथ टर्म निकालनी है मतलब निकालना तो आपको ए इलेवन है बट ए इलेवन निकालना है पीछे से। मतलब ये जो सीरीज़ जारी होगी, इसमें से आगे से इलेवेंथ नंबर टर्म नहीं निकालनी है, आपको पीछे से इलेवेंथ नंबर टर्म निकालनी है, ठीक है? तो इसको करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों आपको बता देती हूँ। ज़्यादा कौन सा यूज़ करते हैं, जो अभी फ़र्स्ट वाला हम मेथड करने वाले हैं, वो हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है? क्या करेंगे हम, ये ए आपको टेन दे रखा है, डी आपको सेवन माइनस टेन आपके पास आ जाएगा ना, D seven minus ten, A two minus A one, तो आपके पास माइनस थ्री आ जाएगी। ये लास्ट वाली टर्म है, हम इसको एल भी बोल देते हैं, हम इसको ए एन भी बोल देते हैं। मैंने आपको फॉर्मूला में भी सिखाया था कि L is equal to A plus N minus one into D भी होता है। इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे हम पहले करते आ रहे हैं ए एन, ठीक है। तो एक ही फॉर्मूला है। तो आपने क्या किया कि एल यानी कि ए एन वाली लास्ट टर्म क्या थी, माइनस सिक्सटी टू, ए की वैल्यू क्या थी ten, plus N minus one, D की वैल्यू क्या थी माइनस थ्री। तो यहाँ पे टेन पहले इधर आके माइनस हुआ, minus sixty two minus ten minus seventy two बन गया, N minus one into minus three बन गया। ये माइनस थ्री इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो माइनस सेवेंटी टू को माइनस थ्री से डिवाइड कर, अब ये मत बोलना माइनस उधर जाके प्लस हो जाएगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाके सिर्फ डिवाइड होगा। तो यहाँ पे माइनस सेवेंटी टू को माइनस थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेंटी फोर, ये माइनस वन उधर आके प्लस वन, एन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव। अब मतलब इस एपी में टोटल ट्वेंटी फाइव टर्म्स थी। आपको क्या निकालनी थी, इलेवेंथ टर्म, ठीक है। अब इलेवेंथ टर्म निकालनी थी कहाँ से, देखो the eleventh term from the last will be fifteenth term, ठीक है। अब फिफ्टींथ टर्म कैसे करनी है, देखो टोटल आपने जितनी भी टर्म्स निकालनी है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव थी आपकी टोटल टर्म्स ठीक है? इसमें से पीछे से जा रहे हैं। हमने पीछे से इलेवेंथ टर्म निकालनी है तो मैं क्या करूँगी? ट्वेंटी फाइव में से माइनस इलेवन करूँगी। कितना आ जाएगा? फोर्टीन। अब फोर्टीन में प्लस वन कर दूँगी तो आपके पास फिफ्टींथ यानी कि फिफ्टींथ टर्म ऐसी होगी जो पीछे से इलेवेंथ नंबर पे होगी, ठीक है? वो कैसे हुआ? ट्वेंटी फाइव में से हमने तो पीछे से इलेवेंथ टर्म निकालनी है तो माइनस इलेवन करके तो देखेंगे कि कहाँ पे पहुँच रहे हैं तो फोर्टीन नंबर पे पहुँच जाएँगे। पर जब हम माइनस करते हैं तो एक नंबर छूट जाता है, इसीलिए हम उसको ऐड कर देते हैं तो हमारी फिफ्टींथ टर्म बन जाती है, ठीक है? ये वाला मेथड है जो आपको कई बार स्कूल में भी करवा देते हैं, ठीक है? या बच्चे इसको कई बार ज़्यादा फॉलो कर लेते हैं। दूसरा मेथड जो ये वाला है, ये ज़्यादा इजी है क्योंकि ये करना शायद आप भूल सकते हैं। आप सीधा ट्वेंटी फाइव निकाल दो, उसके बाद इन्होंने जैसे फिफ्टींथ नंबर वाली टर्म है, उन्होंने यही बोला इलेवेंथ टर्म होगी कौन सी, तो फिफ्टींथ नंबर वाली टर्म होगी पीछे से इलेवेंथ। तो फिफ्टींथ नंबर वाली टर्म यानी कि ए फिफ्टीन हो गया तो आप निकाल दोगे ए फिफ्टीन। आप तो इसको डायरेक्टली भी लिख सकते हो ए प्लस फोर्टीन डी। अब आपको आ गया डी के साथ एक कम लिखना है तो ए की value ten, fourteen into D की वैल्यू माइनस थ्री, सॉल्व करेंगे माइनस थर्टी टू आ जाएगी पीछे से इलेवेंथ टर्म, ठीक है। जो ये वाला ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन है ये छोटा भी है और आपको याद भी रहेगा। देखो जो भी आपको सीरीज दे रखी है ना, आपको ये सीरीज दे रखी थी, आपको पीछे से इलेवेंथ टर्म निकालनी थी, आप क्या करो, इस सीरीज को उल्टा कर दो, पीछे से निकालनी है ना तो उल्टा कर दो। Minus sixty two last term है तो अभी माइनस सिक्सटी टू क्या बन जाएगी, फर्स्ट टर्म बन जाएगी, यानी कि इस सीरीज की जो फर्स्ट टर्म है वो क्या बन जाएगी, माइनस सिक्सटी टू, ठीक है। यहाँ पे देखो डी आपके पास कितना आ रहा था, seven minus ten, minus three आ रहा था, बट जब आपने उल्टा कर दिया तो डी भी आप साइन उल्टा कर दो, डी थ्री बन गया, ठीक है, माइनस थ्री की जगह थ्री बन गया, क्योंकि अब सीरीज उल्टी हो गई आपकी, ठीक है। आप इस सीरीज को ऐसे लिख सकते हो ना, ये अगर फर्स्ट टर्म बन गई आपके पास, ये माइनस सिक्सटी टू है, ये फर्स्ट टर्म बन गई है, तो आप ऐसे सीरीज को लिखेंगे सबसे पहले कि माइनस सिक्सटी टू हमारी फर्स्ट टर्म है। अब उसमें से प्लस डी कर दो, माइनस सिक्सटी टू कितना है, प्लस थ्री कर देंगे आप, तो minus sixty two plus three करेंगे तो यहाँ पे माइनस फिफ्टी नाइन आएगा। ऐसे करते करते जो लास्ट आपकी यहाँ पे टर्म्स थी फर्स्ट वाली टेन सेवन फोर, ये उल्टा चल रहे हैं ना, तो क्या हो जाएगी फोर सेवन टेन, तो इस सीरीज को उल्टा कर दो फोर सेवन एंड यहाँ पे टेन, तो हमने उल्टा कर दिया सीरीज को, ठीक है। ये आपकी सीरीज बन गई है। तो ये सीरीज बन गई, तो इस सीरीज के हिसाब से कर लेते हैं। ए की value minus sixty two, D की वैल्यू देखो माइनस फिफ्टी नाइन, यहाँ पे करेंगे माइनस माइनस सिक्सटी टू, तो प्लस सिक्सटी टू हो जाएगा ना, यानी कि थ्री आ जाएगा। अब निकालना क्या है, ए इलेवन, तो सीधा ए इलेवन का फॉर्मूला लगा दो यहाँ पे A plus ten D. A की वैल्यू कितनी है, minus sixty two plus ten into D, ten into three thirty, minus sixty two plus thirty minus thirty two, यानी कि आपकी रिक्वायर्ड टर्म क्या आ गई, माइनस थर्टी टू। ये छोटा मेथड भी है और आसान भी है, बस एक बार सीरीज को उल्टा बना दो, सीरीज को उल्टा बना दो, फिर सीधा ए इलेवन टर्म निकालो जो आपको इलेवेंथ निकालनी थी, ठीक है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर नाइन है आपके पास। A sum of ten thousand is invested at eight percent simple interest per year. Calculate the interest of the end of the each year. Do these interest form an AP? So if so find the interest at the end of thirty years making the use of this fact. अब देखो सिंपल इंटरेस्ट से हमने किया, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आना चाहिए P R T upon hundred होता है। अब सबसे पहले इंटरेस्ट जो है at the end of first year हम देखते हैं कितना प्रिंसिपल था, thousand, rate of interest eight time one upon hundred, तो एटी आ गया। सेकेंड ईयर में कितना होगा, पी आर तो सेम रहेगा, टी बस टू हो जाएगा तो वन सिक्सटी आ गया। थर्ड ईयर के एंड में इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, सिर्फ टाइम थ्री होगा, बाकी तो सेम है तो टू फोर्टी आ जाएगा। अब आपके पास सीरीज बन गई, देखो first term eighty, then one sixty, then two forty, तो eighty, one sixty, two forty and so on, ये सीरीज बन गई। अब सीरीज एक बार बन गई है तो आपको पूछा है do this form an AP, अगर एपी है या नहीं है तो कैसे पता लगता है, कॉमन डिफरेंस है, तो पहले आप डी निकालो। तो हम डी निकाल के देखेंगे तो डी कितना आ रहा है एट्टी हर बार, क्योंकि देखो one sixty minus eighty, eighty, two forty minus one sixty, eighty, तो डी तो सेम आ रहा है तो दे फॉर्म एन एपी। अगर ये एपी बनाते हैं तो क्या पूछा है कि थर्टी इयर्स के एंड में कितना इंटरेस्ट होगा, तो थर्टी इयर्स के एंड में मतलब हमें क्या निकालना है, ए थर्टी। तो ए थर्टी का फॉर्मूला तो आपको पता है, ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी, तो ए की वैल्यू फर्स्ट टर्म जो सीरीज में आपने निकाली क्या है, एट्टी, ठीक है, तो 80 प्लस 29 इंटू डी की वैल्यू 80, सॉल्व करेंगे तो 2400, मतलब at the end of thirty years वो 2400 रुपीज हो जाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 10 करते हैं। In a flower bed there are 23 rose plants in first row, 21 in the second row, th-, 19 in the third row and so on. There are 5 rose plants in the last row. How many rows are there in the flower bed? अब देखो फर्स्ट रो में कितना है 23 रोज प्लांट, सेकेंड रो में 21, थर्ड रो में 19, ऐसे कर करके लास्ट रो में कितने हैं 5 रोज प्लांट्स, ठीक है। अब ये रोज प्लांट्स आ गए तो आपको पहले देखना है कि क्या ये एपी बन रहा है, तो एपी की फर्स्ट टर्म तो 23 होगी, डी देखो 21 माइनस 23 क्या आएगा माइनस टू, 19 माइनस 21 माइनस टू, तो डी भी निकल आया, ठीक है। एपी है 20 माइनस टू सेम आ रहा है डी। अब नंबर ऑफ रोज निकालनी है तो बेसिकली आपको क्या निकालना है, एन निकालना है। अब फॉर्मूला तो एक ही किया है अभी तक, कुछ इधर उधर नहीं हुआ, एक ही फॉर्मूला है जो हर क्वेश्चन में लग रहा है। A N is equal to A plus N minus one into D. बस फर्क ये है कि आपको समझ में आना चाहिए कि किसकी वैल्यू क्या है। देखो ए की वैल्यू तो आपको पता लगी जाती है सीरीज में जो फर्स्ट नंबर पे टर्म होती है 23 प्लस एन तो हमें निकालना है माइनस वन, डी हमें निकालना आ गया A two minus A one या A three minus A two करके डी आपके पास माइनस टू आ गया। अब ए एन की वैल्यू, ए एन की वैल्यू मतलब जो सीरीज में लास्ट नंबर पे चल रहा है, जो हमें पता नहीं है कि कौन सा नंबर है, वो होता है ए एन यानी कि 5।
फाइव ये ट्वेंटी थ्री इधर आके माइनस हो जाएगा। माइनस एटीन हो गया, इधर n minus one minus two. अब देखो माइनस एटीन को इधर जाके ये माइनस टू से डिवाइड कर देंगे, नाइन आ जाएगा। नाइन ये वन उधर आके प्लस हो जाएगा टेन, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई टेन, यानी कि यहाँ पे नंबर ऑफ रोज जो थी वो कितनी थी टेन, ठीक है। सो स्टूडेंट्स यहाँ तक थी आपकी एग्जाम्पल्स। ये एग्जाम्पल्स आपने प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करके मुझे भेजनी है। अब आपको क्वेश्चन जो होमवर्क के लिए है, एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर वन, ये आपने फिल इन द ब्लैंक्स हैं। अब देखो ये हर एक ना एक तरीके से क्वेश्चन है आपको फिलअप की फॉर्म में दे रखा है। जैसे फर्स्ट पार्ट में आपको ए दिया हुआ है, डी दिया हुआ है, एन दिया हुआ है, ए एन निकालना है, तो फॉर्मूला तो एक ही है, हर बार वही फॉर्मूला यूज हो रहा है, A N is equals to A plus N minus one into D. तो हर पार्ट में आपने यही फॉर्मूला लगाना है। इन चार चीजों में से कोई भी एक चीज नहीं दी होगी, बाकी निक-, दी होगी, तो वो एक चीज निकालनी है। जैसे इसमें ए एन नहीं दिया हुआ, बाकी सब तो ए डी एन दिया हुआ है, तो यहाँ पर डाल दोगे ए एन आ जाएगा। इसमें क्या है, डी नहीं दिया हुआ, तो ये डी नहीं दिया हुआ, बाकी सब तो दिया हुआ है, तो वो निकालना है। तो आपने ये फाइव के फाइव पार्ट्स आपने होमवर्क के लिए करने हैं, ठीक है। सो आज के लेक्चर के लिए इतना ही स्टूडेंट्स। जो आपका टेस्ट होगा ऑन सैटरडे, वो टेस्ट आपका 5.2 फुल एक्सरसाइज यानी कि क्वेश्चन नंबर 20 तक आपका टेस्ट होगा, ठीक है। सो आपने अच्छे से करना है, प्लस एग्जाम्पल्स भी आएंगे क्योंकि एग्जाम्पल्स करा दी हैं अभी तक जो मैंने एग्जाम्पल्स आपको क्वेश्चन नंबर 3 से कराई हैं। एक्सरसाइज 5.1 की ये जो दो एग्जाम्पल्स हैं ये भी आज का आपका होमवर्क है, ये दोनों जो एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, because ये बहुत ही सिंपल है, फर्स्ट एक्सरसाइज से रिलेटेड है। तो आज का होमवर्क आपका बेसिकली एग्जाम्पल 1 टू एग्जाम्पल 10 है, प्लस जो एक्सरसाइज 5.2 क्वेश्चन नंबर 1 का है, ठीक है। सो I hope आपको क्लियर हुआ हो। कुछ भी और डाउट्स होंगे तो आप प्लीज पूछ लिया कीजिए, मैं नेक्स्ट लेक्चर में इंक्लूड कर दिया करूंगी। Thank you so much.